हेलो फ्रेंड्स, मेरी किचन में आपका स्वागत है। आज हम बनाएँगे lachha paratha. Lachha paratha आप मैदे से भी बना सकते हो और गेहूँ के आटे से भी बना सकते हो। तो आज हम इसको गेहूँ के आटे से ही बनाएँगे। तो गेहूँ का आटा मैंने गूंद लिया है, उसमें मैंने थोड़ी दाल ऐड की है। तो एक लोई लेंगे, उससे थोड़ी बड़ी लोई लेंगे हम। ये देखिए हमने एक बड़ा लोई बना लिया है। अब इसके ऊपर हम सूखे सूखे आटे में इसको डाल के इसकी एक बड़ी सी चपाती बेल लेंगे। चपाती ना ज़्यादा मोटी हो ना ज़्यादा पतली हो, थोड़ी मीडियम साइज़ में ही, मीडियम ही हो ठीक इसकी। तो देखिए अब हम इसके ऊपर देसी घी लगाया है हमने, अच्छे से देसी घी लगा लेंगे। इसके बाद हम इसके ऊपर सूखा आटा लगाएंगे, ये बहुत ज़रूरी है, इससे लेयर खुलती हैं। अब चाकू से हम लेयर्स को कट करेंगे। बिल्कुल अलग स्टाइल में, बहुत ही इजी ढंग से मैं बनाना बता रही हूँ आपको। ये देखिए लेयर्स मैंने कटिंग कर लिए हैं। अब हम लेयर्स को उठाते हुए इनको एक दूसरे के ऊपर रोल कर लेंगे। बहुत ही इजी ढंग से आपका बहुत ही बढ़िया paratha बन के रेडी होगा। एक बार आप ऐसे ज़रूर ट्राई करें, बहुत ही इजी ट्रिक है ये। ये देखिए कितना अच्छा फ्लावर बन गया। अब हम सारी लेयर्स को थोड़ा सा खोल देंगे हम इनको। ये देखिए खोल के अब हम इसको हल्का सा प्रेस कर देंगे। ये देखिए अलग अलग लेयर्स आ गई हैं इसकी। तो अब हम इसको फिर से सूखा आटा लगाएंगे और इसको बहुत ही हल्के हाथों से बेलेंगे ताकि जो हमारे लच्छे हैं वो बिल्कुल सेट रहें। तवा एक साइड पे गरम कर लेंगे। तवा देखिए हमारा गरम हो चुका है। इस पे मैंने हल्का सा देसी घी लगाया है। अब हम इसको पराठे को इसके ऊपर डाल देंगे और इसको दोनों तरफ से क्रिस्प होने तक पकाएंगे। ये देखिए साइड चेंज कर ली हमने। ये देखिए कितनी लेयर्स अभी अभी नज़र आनी शुरू हो चुकी हैं। ये देखिए दूसरी तरफ भी ऐसे ही है। अब हम इसके ऊपर देसी घी लगाएंगे। दोनों तरफ से हम अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने तक paratha को पकाएंगे। बहुत ही इजी ढंग से बनता है ये lachha paratha, आप एक बार ज़रूर ट्राई करें। दूसरी तरफ भी ऐसे ही हम घी लगा के इसको फ्राई कर लेंगे। दोनों तरफ से अच्छे से पकाएंगे। ये देखिए इसकी लेयर्स देखिए आपको दिख रही हैं, ये कितनी खुलनी शुरू हो चुकी हैं। पूरा बनने के बाद मैं आपको दिखाऊंगी, पूरी लेयर्स खुल जाती हैं इसकी।
तो अब हम इसको एक प्लेट में निकाल लेते हैं। तो देखिए, ये हमारी कितनी लेयर थी, सात आठ लेयर थी, वो सारी की सारी खुल रही हैं। मैं आपको दिखाती हूँ अच्छे से। जी देखिए, ये देखिए अलग अलग हो चुकी है सारी लेयर्स। तो आपको कैसी लगी ये रेसिपी? अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर करें। चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ। Thank you.